हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का GagTech यूट्यूब चैनल में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि अगर आपको नहीं पता कि आप rapido ऐप से कैसे बाइक बुक कर सकते हैं या फिर ऑटो कैसे बुक कर सकते हैं, तो आज के इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कैसे आपने लिए अपने लिए आपने बाइक बुक करनी है। तो दोस्तों ये जो भी आप स्क्रीन पे देख रहे हैं rapido की ऐप, या आपने प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद जब आप दोस्तों इसको ओपन करेंगे तो आपको यहाँ पे अपना प्रोफाइल क्रिएट करना होगा। सबसे पहले तो प्रोफाइल क्रिएट करने के लिए आपको अपना मोबाइल नंबर इंटर करना है। उसके बाद आपके फ़ोन पे एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी इंटर करने के बाद दोस्तों आपने अपना नेम इंटर कर देना है। उसके बाद आपका यहाँ पे प्रोफाइल क्रिएट हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों ये आपसे कुछ परमिशंस पूछेगा, एक्सेस पूछेगा, जैसे कि आपके मोबाइल की डिवाइस की लोकेशन ऑन करनी होगी आपने। तो जब आप अपने मोबाइल की लोकेशन ऑन कर देंगे तो यहाँ पे आपको इस प्रकार से इंटरफेस दिखाई देगा। तो अब दोस्तों यहाँ पे आपको नीचे दिखा रहा होगा आपकी लोकेशन, यहाँ पे ग्रीन कलर का जहाँ पे आप ये देखेंगे बटन आ रहा, पॉइंट आ रहा है, यहाँ पे आपके डिवाइस की जो भी लोकेशन होगी ये उसको डिटेक्ट कर लेगा और नीचे आपको बोलेगा इंटर डेस्टिनेशन। तो दोस्तों इंटर डेस्टिनेशन में आपने कहाँ तक के लिए बुक करना है ऑटो या फिर बाइक, आपने वो डेस्टिनेशन इंटर कर देना है। फॉर एग्जांपल मैं अगर यहाँ पे बुक करना चाहता हूँ तो मैं दिल्ली में रहता हूँ, मैं यहाँ पे कोई भी एक डेस्टिनेशन यहाँ से सिलेक्ट कर लूँगा। फॉर एग्जांपल मैं नेहरू प्लेस के लिए बुक करना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पे लिखूँगा नेहरू प्लेस और ये सर्च होकर यहाँ पे आ जाएगा और फिर मैं इस पर क्लिक कर दूँगा। तो मैं आपको एक चीज़ और बता दूं कि जब आप सर्च करेंगे तो यहाँ पे आपको ये बता भी देगा कि वो जो डिस्टेंस आप यहाँ पे टाइप कर रहे हैं वो कितनी दूर है, उस हिसाब से आपको आइडिया लग जाएगा कि कितनी किलोमीटर की दूरी पर है वो। तो ये आप देखेंगे नेहरू प्लेस यहाँ पे फाइव किलोमीटर यहाँ पे दिखा रहा है और यहाँ पे आपने उस पर क्लिक करना है। जब आप उस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको दिखाएगा ऑटो या फिर बाइक। यहाँ पे दो ऑप्शन आपको rapido में आपको देखने के लिए मिलेंगे, बाइक और ऑटो का। तो बाइक यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जब आप यहाँ पे बाइक बाइक का जो फेयर दिखा रहा है वो फोर्टी टू रुपीज़ दिखा रहा है और ऑटो का जो फेयर दिखा रहा है वो यहाँ पे दिखा रहा है वन जीरो फाइव। तो अगर आपको ऑटो बुक करना है तो आपको एक सौ पाँच रुपये पे करने होंगे और बाइक बुक करनी है तो आपको केवल बयालीस रुपये ही पे करने होंगे। अब मैं दोस्तों यहाँ पे आपको बताता हूँ कि देखिए अगर आप कूपन वगैरह अप्लाई करना चाहते हैं तो आप कूपन कैसे अप्लाई कर सकते हैं। तो आपने कूपन वाले बटन पे क्लिक कर देना है। जब आप कूपन वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो जो भी कूपन्स यहाँ पे अवेलेबल होंगे वो आपको शो हो जाएगा। तो कूपन्स यहाँ पे अभी जहाँ जिस डेस्टिनेशन के लिए मैं राइड बुक कर रहा हूँ वहाँ पे कोई भी कूपन यहाँ पे अवेलेबल नहीं है, तो मैं अभी इसको बैक कर देता हूँ। तो अब दोस्तों यहाँ पे हमें बुक करनी है बाइक अपनी, तो हम जिस पे भी क्लिक करना चाहते हैं, जो भी हमें बुक करना है बाइक या ऑटो, उस पर क्लिक कर देंगे। तो हम जब इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे शो हो जाएगा, यानी कि सिलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे नीचे बुक बाइक का एक बटन देखने के लिए मिलेगा, तो हमें बुक बाइक वाले बटन पे क्लिक करना है। बुक बाइक वाले बटन पे क्लिक करने से पहले यहाँ पे हमसे पूछेगा चूज़ पेमेंट मोड। तो हमें एक पेमेंट मोड सेलेक्ट करना है कि हम इसकी राइड जो हम ये बाइक बुक कर रहे हैं उसकी पेमेंट हमें कैसे करनी है। ऑनलाइन पेमेंट करना चाहते हैं या फिर हमें कैश पे करना है। तो कैश अगर पे करना चाहते हैं तो हमें कैश सेलेक्ट कर लेना है। जब हम कैश सेलेक्ट कर लेंगे तो यहाँ पे दिखा देगा और कुछ चार्जेस यहाँ पे ऐड हो जाएंगे। या आप देखेंगे आप फिफ्टी टू रुपीज़ दिखा रहा है। तो कैश में थोड़ा सा इशू होता है क्योंकि कैश ट्रांजेक्शन्स कम करने के लिए यहाँ पे कुछ चार्जेस ऐड कर देते, तो हमें यहाँ पे टेन रुपीज़ और एक्स्ट्रा पे करने पड़ेंगे अगर हम कैश में पे करना चाहते हैं तो।
उसके बाद दोस्तों अगर हमें फिर भी कैश में ही करना है तो हम यहाँ पर बुक बाइक पे क्लिक कर देंगे और बुक बाइक पे क्लिक जब हम करेंगे तो यहाँ पे हमारी राइड बुक होने लगेगी। जो भी लोकेशन है, जो भी आसपास में यहाँ पर राइडर्स होंगे वो हमारी बुकिंग को बुक कर लेंगे। तो ये अभी आप देख सकते हैं स्क्रीन पे rapido ऐप से यानी कि मेरी बुकिंग यहाँ पे बुक हो रही है, अभी यहाँ पे दिखा रहा है। तो इसमें थोड़ा सा टाइम लग रहा है अभी यहाँ पे बुक होने में, कभी-कभी इशू हो जाता है। जो बाइक राइडर्स होते हैं वो अभी किसी ने इसको बुक नहीं किया है बुकिंग को, तो अभी कंटिन्यू है, ये आप देखेंगे इन प्रोग्रेस है ये। तो दोस्तों अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं कि बाइक यहाँ पे बुक हो गई है, गाड़ी नंबर यहाँ पे आ गया है, जिस जो बाइक राइडर है उसका नाम है सनी वर्मा और ये गाड़ी नंबर भी यहाँ पे शो हो गया है। तो अब ये बाइक राइडर मेरी लोकेशन पे पहुँचने वाला है। तो इस तरीके से दोस्तों हमें कोई भी राइड बुक कर लेनी है। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि आज के इस वीडियो में जो कुछ भी मैंने आपको बताया आपको सब कुछ ईजिली समझ आ गया होगा। दोस्तों अगर आपको अभी भी इसमें कोई कन्फ्यूजन है या आप कुछ भी पूछना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट्स कर सकते हैं या इंस्टाग्राम पर डीएम कर सकते हैं, मैं आपकी डेफिनेटली हेल्प करूँगा। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा और दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।